नमस्कार दोस्तों, मैं Akshay Ghope, मैं एक मेडिकल फ़र्स्ट रिस्पॉन्डर एमएफआर हूँ। मैंने डिजास्टर मैनेजमेंट और फ़र्स्ट एड का ट्रेनिंग आह्वान कोल्हापुर में एनडीआरएफ से, साथ ही disaster management club Shri RLT college of science Akola के फाउंडर और director doctor Sudhir Kohchale sir के अंडर भी फ़र्स्ट एड का स्पेशल ट्रेनिंग लिया है। दोस्तों, आज आने वाले इन 30 मिनटों में हम पेशेंट असेसमेंट इस टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट डिस्कशन होगा, इसीलिए आप सब लोग ध्यान से देखिए, सुनिए और समझने की कोशिश कीजिए। अगर हो सके तो साथ में आपको नोटपैड और पेन भी रखना है, ताकि जो इम्पोर्टेंट कंसेप्ट्स होंगे या फिर इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होंगे उनको आप नोट डाउन कर सको। यहाँ पे मैंने एक सिंबॉलिक इमेज रखी है जहाँ पे असेसमेंट चल रही है। ये इमेज रखने का मेरा जो मोटो है वो ये है कि आप लोग समझ सको कि असेसमेंट करते वक्त एक ट्रेंड एमएफआर के पास क्या-क्या इक्विपमेंट्स होते हैं। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे सर्वाइकल कॉलर यानी नेक रीजन में सर्वाइकल कॉलर अप्लाई की गई है। दोस्तों, असेसमेंट हम इसलिए करते हैं ताकि जब कोई घटना घटती है तो हॉस्पिटल में जाने से पहले अगर हम सीखे हुए हैं, अगर हम एमएफआर है तो हम एग्जैक्ट लोकेशन जो इंजुरी के उसका पता लगा सके और बाद में उसकी रिपोर्ट हम डॉक्टर को दे दे ताकि फर्दर ट्रीटमेंट में डॉक्टर को आसानी हो और वो डायरेक्टली उस इंजुरी की ट्रीटमेंट शुरू कर सके। असेसमेंट का ये सबसे मेन मोटो होता है। ऑब्जेक्टिव्स, तो दोस्तों आज जो हम लेक्चर देख रहे हैं उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है हमारे। List six phases of assessment plan, assessment के जो सिक्स फेजेस है वो सीखना है। Five general procedure M F R complete after arrival at scene, किसी घटना स्थल पर जाने के बाद एमएफआर कौन सी जनरल प्रोसीजर फॉलो करता है वो पाँच एक्शंस हमें देखने हैं। Six steps of initial assessment, initial assessment किन छह स्टेप्स में की जाती है वो हमें देखना है। Demonstrate a complete physical examination as learned in this lesson, इसके बाद में इस लेसन में, इस डिस्कशन में हम जो सीखेंगे वैसा हमें डेमोस्ट्रेट भी करना है समय आने पे। Phases of assessment plan, scene size up, initial assessment, physical examination, patient history, ongoing assessment, patient hand off report. तो दोस्तों ये छह फेजेस है जिसमें असेसमेंट की जाती है। Scene size up, initial assessment, physical examination, patient history, ongoing assessment, patient hand off report. तो अब हम इस लेक्चर में इन एक एक फ़ेज़ को डिटेल में देखेंगे और समझेंगे। Scene size up, What is the current situation, medical और mechanism of injury, observe the related hazard. Scene size up में सबसे पहले तो हमें सिचुएशन को पहचानना है कि आखिर क्या हुआ है और यहाँ पे और कोई जो जो कोई इंजर्ड है उसको और कोई नुकसान हो सकता है कि इस सिचुएशन में, वो हमें देखना है। Where is it going, what are the possibilities, और इस सिचुएशन के अब परिणाम क्या हो सकते हैं, क्या क्या पॉसिबिलिटीज है, वो भी हमें समझना है। How do I control it, what resources are needed. As a M F R इस सिचुएशन को अब मैं कैसे कंट्रोल कर सकता हूँ और इसके लिए मुझे क्या क्या रिसोर्सेज की जरूरत पड़ेगी। Aim of scene size up. अब सीन साइज अप हमें क्यों करना है? Safety of the people at the scene of incidence, जो लोग वहां खड़े हैं जहां घटना घटी है वहां वहां का उनकी उन लोगों की सेफ्टी हमें देखनी है। Identify the mechanism of mechanism of injury और the nature of illness. आखिर जो कोई विक्टिम है उसको वो इंजर्ड है तो कैसे इंजर्ड हुआ है या फिर जो कुछ हुआ है उसका रीजन हमें पता करना है। Determine the additional resources needed, और हमें साथ में क्या क्या एडिशनल रिसोर्सेस लगेंगे उसको उसको उसका भी ध्यान रखना है। Action on the arrival of scene by MFR, मतलब जब कोई एमएफआर किसी घटना स्थल पर जाएगा तो उसे क्या क्या एक्शंस लेने हैं, ये पांच एक्शंस हमें देखने हैं। सबसे पहला इंश्योर your own safety, ये काफी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात तुम्हें जो ध्यान में रखनी है कि खुद की safety at first at most आपको रखनी है। आपको देखना है कि मुझे कोई इस सिचुएशन में हार्म ना हो। नंबर दो, इंश्योर पेशेंट सेफ्टी, यानी जो कोई विक्टिम है उसकी सेफ्टी भी आपको देखनी है। Establish a general impression of the scene and begin initial assessment of the patient. बाद में आपको एक जनरल इंप्रेशन बनाने के बाद इनिशियल असेसमेंट करनी है, वो कैसे है वो हम आने अगले पार्ट में सीखने वाले हैं। Identify and treat the life threatening threatening condition, stabilize and continue to monitor the patient. तो ये पांच एक्शंस हमें लेनी है जब हम किसी घटनास्थल पर जाएंगे। How to introduce yourself, आपको खुद को इंट्रोड्यूस कैसे कराना है। State your name and organisation, सबसे पहले तो आपको आपका नाम बताना है, जिस किसी ऑर्गेनाइजेशन से आप जुड़े हो उसका नाम बताना है। अगर आप स्टूडेंट हो तो आपके कॉलेज या यूनिवर्सिटी का नाम बताना है। Identify yourself as a MFR, आपको उन्हें बताना है कि मैं मेडिकल फर्स्ट रिस्पॉन्डर हूँ। जैसे इस लेक्चर के शुरू में मैं आपको बताता हूँ कि मेरा नाम Akshay Ghope है, मैंने डिजास्टर मैनेजमेंट का ट्रेनिंग लिया है। तो ऐसी सब चीजें आपको उनको बताना है, आपको उनको समझाना है कि आप एक एमएफआर हो। Ask the consent of the patient, यानी उस पेशेंट के आपको परमिशन लेनी है बिफोर परफॉर्मिंग the assessment. अगर पेशेंट इर अनरिस्पॉन्सिव है, वो कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है और साथ में अगर बायस्टैंडर उसका रिलेटिव है तो आप उसकी भी परमिशन ले सकते हैं। हाँ और एक बात ध्यान रखें, अगर वो परमिशन नहीं देते तो आपको आगे की कार्यवाही करने की कोई ज़रूरत नहीं है। Immediate source of sources of information आपके लिए इमीडिएट सोर्सेस क्या हो सकते हैं? The scene itself will describe observe plan and react patient if responsive अगर पेशेंट खुद बात कर रहा है तो वहाँ उससे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। रिलेटिव्स और bystanders if unresponsive patient unresponsive है तो आपके उसके रिलेटिव्स और बायस्टैंडर्स से जानकारी ले सकते हैं। The mechanism of injury कैसे या किस चीज़ से इंजुरी वो देखना है। Any remarkable deformity और obvious injury any sign और characteristic of certain types of injury और इलनेस तो ये सब सोर्सेस से आपको जानकारी इकट्ठा करनी है। इन सब सोर्सेस को हम इमीडिएट सोर्सेस ऑफ़ इंफॉर्मेशन कहते हैं। इनिशियल असेसमेंट तो अब हमारा इनिशियल असेसमेंट शुरू होगा। दोस्तों इनिशियल असेसमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है और उसे लाइफ सेविंग असेसमेंट भी कहते हैं। तो इस a process to identify and treat condition pose an immediate threat to the patient's life तो ये होती है इनिशियल असेसमेंट अब हम इसको सीखेंगे। स्टेप्स ऑफ़ इनिशियल असेसमेंट कौन कौन सी स्टेप्स होती है इनिशियल असेसमेंट की? जनरल इंप्रेशन ट्रॉमा और medical apply cervical collar if needed अगर ट्रॉमा केस हो मेडिकल केस हो, अगर आपको लगता है कि नेक रीजन में कोई डैमेज हुआ है गिरने से या फिर किसी भी चीज़ से तो सबसे पहले आपको सर्वाइकल कॉलर अप्लाई करनी है। जैसे हमने जो सिंबॉलिक इमेज रखी थी शुरू में ही, उसमें अप्लाई की गई थी, वैसे सर्वाइकल कॉलर आपको अप्लाई करना है। ज़रूरी नहीं है आपके पास सर्वाइकल कॉलर ही हो, आप किसी फ्लेक्सिबल थिक शीट को अप्लाई कर सकते हो, वो, या फिर फ्लेक्सिबल बुक को अप्लाई कर सकते हो और उसे बाँध ले सकते हो। ऐसी भी सर्वाइकल कॉलर आप बना सकते हो। रिस्पॉन्सिवनेस आपको रिस्पॉन्सिवनेस चेक करने A V P U A V P U का फुल फॉर्म होता है अलर्टनेस वर्बल पेनफुल और अनरिस्पॉन्सिव अलर्टनेस यानी आपको चेक करना है कि पेशेंट खुद अलर्ट है या नहीं। वर्बल यानी उससे बात करके देखनी है आपके आप, आपके वर्बल कॉन्वर्सेशन को रिस्पॉन्स करता है कि नहीं। पेनफुल या फिर उसको आपको पैट करके देखना है या फिर वो दर्द महसूस कर सकता है कि नहीं। और अनरिस्पॉन्सिव यानी पेशेंट टोटली अनरिस्पॉन्सिव है क्या? तो इस प्रकार से आपको रिस्पॉन्सिवनेस चेक करनी है। एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन यानी वो सांस ठीक से ले पा रहा है पा रहा है या नहीं वो आपको देखना है, यानी उसकी एयरवे में कोई ऑब्स्ट्रक्शन तो नहीं है। Verify breathing L L F यानी एल एल एफ़ का मतलब होता है लुक लिसन और फील लुक लिसन और फील इस मेथड का यूज़ करके आपको उसकी ब्रीदिंग देखने शुरू है या नहीं। चेक सर्कुलेशन कैरोटिड आर्टरी और कैरोटिड आर्टरी से आपको उसका सर्कुलेशन भी शुरू है या नहीं वो देखना है। इन सभी स्टेप्स को अब हम पिक्टोरियल फॉर्म में देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। Adequate steps of initial assessment adequate full rise and fall easy breathing normal respiratory rate यानी आप जैसे देखते कि पेट और चेस्ट जब हम ब्रीदिंग करते तो राइज और फॉल होते तो कंप्लीट राइज एंड फॉल हो रहा है क्या? इजी ब्रीदिंग मतलब कोई तकलीफ़ तो नहीं सांस लेने में। नॉर्मल रेस्पिरेटरी रेट यानी जो कि नॉर्मल रेस्पिरेटरी रेट है, वो है क्या? ये हमें देखना है। Inadequate insufficient rise and fall यानी जो राइज एंड फॉल होता है वो इनसफिशियंट है। इंक्रीज रेस्पिरेटरी एफर्ट यानी सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है या फिर एफर्ट्स लगाने पड़ रहे हैं। Cyanosis mental status inadequate respiratory rate इन चीज़ों का ध्यान रखना है। Assess circulation responsive patient unresponsive patient वो देखना है सर्कुलेशन चेक करना है। कंट्रोल सीरियस ब्लीडिंग अगर कहीं ब्लीडिंग हो रही है तो सबसे पहले उसको हमें कंट्रोल करना है। Patient status update alert EMS request resources needed यानी सबसे पहले जब अगर पेशेंट रिस्पॉन्सिव नहीं है या फिर रिस्पॉन्सिव है तो आफ्टर इनिशियल असेसमेंट आपको ईएमएस को अलर्ट करना है। ईएमएस यानी इमरजेंसी मेडिकल सर्विस उसका कॉन्टैक्ट नंबर है 108 और रिक्वेस्ट द रिसोर्सेस नीडेड वहाँ पे जो बायस्टैंडर है या फिर रिलेटिव्स है, उनसे आपको रिसोर्सेस की रिक्वेस्ट करनी है, उनसे डिमांड करनी है। अब जब जैसा मैंने कहा था कि एक एक स्टेप को हम पिक्टोरी पिक्टोरिकली देखेंगे तो ये techniques for the opening of the airway जब एयरवे अगर क्लोज्ड है, आपको ऐसा लग रहा है कि एयरवे में कोई ऑब्स्ट्रक्शन है तो इस मेथड से, अगर मेडिकल केस है तो इस मेथड से आप एयरवे ओपन कर सकते हो। इसको कहते हैं head tilt chin lift method यानी उसके फोर हेड को आपके टिल्ट करना है और चिन को लिफ्ट करना है। इससे एयरवे जो है वो ओपन हो जाता है। आप इसको ध्यान से देखिए, head tilt chin lift method for the opening opening of airway. अगर मेडिकल केस है तो आपको ये मेथड यूज़ करनी है। नंबर दो की जो मेथड है, इसको कहते हैं जॉ थ्रस्ट मेथड। ये मेथड यूज़ की जाती है जॉ लॉक ओपन करने को। आपको पता है अगर sudden high rise in blood pressure हो या फिर लो ब्लड प्रेशर हो तो तो इसमें लोगों की जॉ लॉक हो जाती है या फिर ऑक्सीजन डिफिशियंसी में भी जॉ लॉक होती है। तो वो कैसे ओपन करने, क्योंकि जॉ लॉक ओपन करने के लिए सोसाइटी में काफ़ी अनसाइंटिफिक मेथड्स यूज़ की जाती है, लेकिन ये सही मेथड है जिसमें आपको थम्स जो है वो चिन पे रखने हैं और बाकी फिंगर्स नीचे रखने हैं और चिन को आपको पुश करना है। इसको कहते हैं जॉ थ्रस्ट मेथड। इससे एयरवे भी ओपन होता है।
ये है एल एल एफ यानी लुक लिसन फील, जो हमने ब्रीदिंग वेरीफाई करने के लिए या ब्रीदिंग शुरू है ना ये देखने के लिए एल एल एफ होती है, लुक लिसन और फील। यहाँ देख सकते हैं कान नाक के पास है ताकि वो सांस की आवाज और हाथ जो है वो चेस्ट पे है। इस हाथ को आप थोड़ा पैरेलल ऊपर भी पकड़ सकते हैं ताकि लुक यानी देख सके कि राइज एंड फॉल हो रहा है या नहीं, लिसन यानी सांस की आवाज सुन सके और फील और परस्यू कर सके, जो सांस की जो वार्म एयर होती है वो हमारे स्किन से परस्यू कर सके। इससे हम ब्रीदिंग शुरू है या नहीं या फिर प्रॉपर रेट से शुरू है या नहीं इसका पता लगा सकते हैं। इसको कहते हैं L L F, look listen और फील। और बाद में यहाँ पे कैरोटिड पल्स, जो कैरोटिड आर्टरी होती है वहाँ का पल्स यानी उसका हार्ट शुरू है या नहीं वो हमें देखना है, कैरोटिड पल्स चेक करनी है। आपको कैरोटिड पल्स ही अक्सर चेक करनी है क्योंकि जो रेडियल पल्स होती है जो, जो डॉक्टर्स चेक करने हैं वो पल्स चेक करना आम लोगों के लिए डिफिकल्ट हो सकता है, लेकिन कैरोटिड पल्स क्योंकि हार्ट के पास है तो वहाँ पे हार्ट बीट हम जल्दी महसूस कर सकते हैं, इसीलिए आपको कैरोटिड पल्स से ही पल्स चेक करना है। तो इस प्रकार से सबसे पहले इनिशियल असेसमेंट होंगी जिसमें हम रिस्पॉन्सिवनेस चेक करेंगे बाय एवीपीयू, बाद में हम एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन है क्या वो देखेंगे। अगर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन है तो उसको दो मेथड जो देखी, head, head tilt chin lift या फिर जॉ थ्रस्ट मेथड, उनसे ओपन करेंगे। एल एल एफ यानी लुक लिसन फील से रेस्पिरेशन चेक करेंगे और कैरोटिड आर्टरी से हम पल्स चेक करेंगे। यहाँ पे इनिशियल असेसमेंट होता है। इसके बाद हम देखेंगे फिजिकल असेसमेंट, फिजिकल एग्जामिनेशन या फिर physical assessment. The main purpose of the physical exam is to reveal any injury or medical problem that could pose a threat to patient's survival if left untreated. जो मेडिकल फिजिकल असेसमेंट का जो मेन पर्पज है, क्योंकि हमें इंजुरी या फिर मेडिकल प्रॉब्लम ढूंढनी है, अगर जिसका इलाज नहीं किया जाता तो पेशेंट के लाइफ को भी खतरा हो सकता है। Principles of physical assessment. Inspection यानी हमें इंस्पेक्ट करना है। ऑस्कल्टेशन, ऑस्कल्टेशन एक मेडिकल टर्म है, जब किसी इंटरनल ऑर्गन का साउंड सुना जाता है तो उसको ऑस्कल्टेशन कहा जाता है, स्पेशली विथ स्टेथोस्कोप। पाल्पेशन यानी हमें पाल्पेट करना है थोड़ा प्रेशर अप्लाई करके बॉडी के हर एक पार्ट पे, by using DOTS, D O T S. DOTS जो है इसमें का D stands for deformity, O stands for open injury, T stands for tenderness और एस स्टैंड्स फॉर स्वेलिंग, यानी डिफॉर्मिटी, ओपन इंजुरी, टेंडरनेस और स्वेलिंग, ये <clears throat> डॉट्स का फुल फॉर्म है।
Physical exam head to toe. अब हमें जो प्रिंसिपल्स हमने देखे ऑस्कल्टेशन पाल्पेशन उससे हमारे head to toe from sir से लेकर टो तक हमें एग्जामिनेशन करना है। तो सबसे पहले एग्ज़ाम ऑफ़ the head. तो हेड रीजन में क्या क्या आएगा? स्काल्प एंड स्कल, उसमें हमें क्या चेक करना है? डॉट्स यानी deformity, open injury, tenderness, swelling. Ears and nose, उसमें हमें चेक करना है सी एस एफ़। हम जानते हैं कि हमारी ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड यानी nervous system C S F नाम के लिक्विड में प्रोटेक्टेड होती है। हमारे वेंट्रिकल्स जो कैविटीज होती है ब्रेन में, उसमें भी सी एस एफ़ फ़ील्ड होता है। ये शॉक एब्जॉर्बर या फिर कुशन करके काम करता है। तो हमें देखना है कि अगर हेड इंजुरी हुई है तो कहीं सी एस एफ़ कान या नाक में बाहर तो नहीं आया है। प्यूपिल पर्ल यानी प्यूपिल के हमें एक तो प्यूपिल की किस प्रकार से रिएक्ट करता है लाइट को वो देखना है, या फिर शेप चेंज है क्या प्यूपिल में वो देखना है। माउथ के डॉट्स चेंज करने हैं और एब्डोमेन में रॉड्स चेक करने हैं। ये ध्यान में रखना कि बाकी जगह हम डॉट्स चेक करते हैं लेकिन एब्डोमेन में हम रॉड्स चेक करते हैं, क्योंकि एब्डोमेन में कोई बोन तो होता नहीं, तो इसकी वजह से डिफॉर्मिटी का सवाल नहीं आता। तो वहां पे हम रिजिडिटी चेक करते हैं, रिजिडिटी, ओपन इंजुरी, टेंडरनेस और स्वेलिंग। तो इस प्रकार से हमें अब हेड टू टो एग्जाम करते जाना है। तो सबसे पहले जो हमने देखा हेड रीजन, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि किस प्रकार से पिक्टोरियली पिक्टोरियली आपको देखना है कि हेड को हम पाल्पेट कर रहे हैं, यानी जो ऊपर की जो बोन है फ्रंटल है, जैसे सामने फ्रंटल बोन होते हैं, ऊपर पराइटल बोन होते हैं, पीछे ऑसिपिटल होते हैं, साइड में टेम्पोरल बोन होते हैं, वो सब हमें पाल्पेट करके देखना है, उसकी एग्जाम करनी है। यदि उसमें फ्रैक्चर है तो पेशेंट को आपको रिएक्शन देगा, अगर अनरिस्पॉन्सिव है तो बताएगा, अगर अनरिस्पॉन्सिव भी है तो भी उसके एक्सप्रेशन चेंज होंगे जब आप उसको पाल्पेट करेंगे। फिर आप उसका जो डिफॉर्मिटी है, ओपन इंजुरी, ओपन इंजुरी तो आप आंख से ही देख सकते हैं, आप डॉट्स चेक कर रहे हैं, आपको ऐसे चेक कर, आप स्कल, स्कल के चेक करना है, बाद में फेस के चेक करना है, ऐसे एक एक करके पहले हेड रीजन कंप्लीट कर लेना है। Then exam of the neck, neck का एग्जाम करना है, उसमें आपको go from front to back, आगे से पीछे तक जाना है। चेक फॉर डॉट्स, इसमें भी डॉट्स चेक करने हैं। पाल्पेट वर्टिब्रेटा, जो सर्वाइकल वर्टिब्रेटा है आपको पाल्पेट करके देखना है कि वो ठीक सही जगह है क्या, कुछ आगे पीछे तो नहीं हुआ है। Check trachea for midline position, यानी जो ट्रकिया हमारी होती है वो मिडलाइन बराबर सेंट्रली प्लेस्ड है कि नहीं वो देखनी है, क्योंकि बहुत बार होता है कि ट्रकिया डिस्प्लेस हो सकती है, तो हमें उसको चेक करना है कि वो बराबर सेंट्रली प्लेस्ड है या नहीं। ओपन इंजुरी, ओपन इंजुरी क्या वो देखना है। Check for mediac alert, mediac alert.
Exam of the chest, use stethoscope if trained for the equal breath sound. अगर आपको स्टेथोस्कोप यूज कर, करते आता है तो आप स्टेथोस्कोप की यूज करके उसकी ब्रीदिंग या हार्ट रेट सही से शुरू है क्या वो आपको देखना है। चेक फॉर डॉट्स, वहाँ पे भी आपको डॉट्स चेक करने हैं। Feel ribs for deformities all the way to spine, यानी आपको कंप्लीट रिब केज को पाल्पेट करके देखना है कि कहीं कोई डिफॉर्मिटी या कोई फ्रैक्चर तो नहीं है। पाल्पेट द स्टर्नम, और आखिर में स्टर्नम को भी आपको पाल्पेट करना है। यहाँ पे चेस्ट की किस प्रकार से पाल्पेशन दिखाया गया है इस इमेज में। Exam for the for the abdomen, check for the rigidity और डिस्टेंशन, टेंडरनेस। मतलब जैसे मैंने बताया था कि हमें एब्डोमेन रीजन में रॉड्स चेक करने हैं, डॉट्स नहीं चेक करने हैं। तो यहाँ पे रिजिडिटी चेक करने हैं या डिस्टेंशन चेक करना है। Cut, scratches, penetrating wound, protruding organ, potential bleeding and injection and infection. तो हमें एब्डोमेन में और देखना है कि कोई स्क्रैचेस वगैरह है क्या, पेनिट्रेटिंग वुंड यानी आर पार कुछ पेट में घुस चुका है क्या, या प्रोट्रूडिंग ऑर्गन या जो होल क्रिएट हो चुका है उससे कोई ऑर्गन तुम्हारे आंत वगैरह बाहर आ रही है क्या, वो देखना है हमें। Potential bleeding and infection may indicate underlying injury, palpate quadrant with pen last, यानी आपको पेट को चार क्वाड्रेंट्स में डिवाइड करना है, right upper, right lower, left upper, left lower, ऐसा इमेजिनरी दो लाइंस ड्रॉ करके, एक स्टर्नम की लाइन में और एक आपकी नाभि के से हॉरिजॉन्टल लाइन करके आपको चार क्वाड्रेंट डिवाइड करने हैं और उनको सबको पाल्पेट करके आपको रॉड्स चेक करने हैं। स्वेलिंग और डिस्कलरेशन, ये भी आपको एब्डोमेन रीजन में एग्जामिनेशन, इसका भी एग्जामिनेशन करना है। चेक फॉर द क्वाड्रेंट, यानी जो हमने बताया किस प्रकार से क्वाड्रेंट चेक करने हैं, यहाँ पे इमेज है, आप इसको देख लीजिए। एग्जाम ऑफ द बैक, इसके बाद में जो बैक आपकी पीठ का जो रीजन है उसका examination. Check chest, check chest wall for the deformities, broken ribs, वो तो हम रिब रीजन में पहले ही देख चुके। चेक फॉर डिफॉर्मिटीज और टेंडरनेस ऑफ एंटायर स्पाइन, आपको स्पाइन को पाल्पेट करके देखना है। Check for sucking wound, sucking wound यानी जब ज, जो कोई अक्सर जो बुलेट से तैयार होता है उसको सकिंग वुंड, होल लाइक जो वुंड है उसको सकिंग वुंड बोलते हैं। Blood accumulation in the flanks और टेंडरनेस में इंडिकेट एब्डोमिनल इंजुरी। फ्लैंक्स में ब्लड एक्यूमुलेशन हुआ है क्या, फ्लैंक्स यानी हमारे रिब जहाँ से खत्म होती है वहाँ से जो हिप बोन है उसके बीच के एरिया को फ्लैंक्स कहते हैं। वहाँ पे कोई ब्लड जमा हुआ है क्या, एक्यूमुलेट हुआ है क्या, वो हमें देखना है। और उसका मतलब है कि एब्डोमिनल, एब्डोमिनल इंजुरी होना होता है, तो वो भी हमें देखना है। वो बैक के रीजन जब हम चेक करते तभी चेक करना है, क्योंकि फ्लैंक्स जो साइड होती है उसको कहते हैं।
यहाँ पे देखिए कैसे वर्टिब्रेटा जो तुम्हारा वर्टिब्रल कॉलम है उसको चेक करके देख रहे हैं, पाल्पेट करके देख रहे हैं। Exam of pelvis, left and right ilium, ischium and pubic. आपको पेल्विस की एग्जाम करनी है, पेल्विस और हिप फ्रैक्चर देखना है। Internal organ, blood vessels and nerve pass through the pelvic area. Pelvic area से पेल्विक एरिया में काफी इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं, नर्व्स होती है जो आपकी लोअर एक्सट्रीमिटीज की तरफ जाती है। पॉसिबल स्पाइनल इंजुरी देखनी है। Genital region, priapism in male, genital region की भी एग्जाम आपको करनी है। स्पेशली मेल्स में प्रियापिज्म देखा जाता है। प्रियापिज्म का मतलब होता है कि continuous erection of the penis without sexual arousal, यानी विदाउट सेक्सुअल अराउजल अगर कंटिन्यूअस इरेक्शन है पेनिस का उसको प्रियापिज्म कहते हैं। इसका ये इंडिकेशन होता है ब्रेन इंजुरी का। Possible penetrating injury, palpate iliac crest, तो आपको पेल्विस का भी एग्जाम करना है। एसेस फॉर टेंडरनेस, टेंडरनेस आपको चेक करनी है। ये देखिए, check the pelvis pressing gently down and inward, यानी आपको डाउन और इनवर्ड करके ऐसा पेल्विस को हिलाना है और उसका साउंड भी सुनना है। अगर पर्टिकुलर कुछ साउंड आता है तो उसको क्रिप्टस साउंड कहते हैं, यानी अगर गैप गिर गया हो हिप बोन में या फिर फ्रैक्चर हो गया तो एक क्रिप्टस साउंड होता है। आपको साउंड चेक करना है by pressing gently down and inward, इस प्रकार से। Exam of the lower extremities, check for the dots, lower extremities में भी डॉट्स चेक करने हैं। Check for dorsal pedis pulse और पोस्टीरियर टिबियल पल्स। डॉर्सालिस पेडिस ये आर्टरी होती है, टिबियल भी एक आर्टरी होती है, वहां के पल्स चेक करने। आ, हम बीच बीच में अगर हमें ये पल्स नहीं चेक करना तो बीच बीच में हम कैरोटिड आर्टरी से भी पल्स चेक कर सकते हैं। अगर आपको नहीं डॉर्सालिस पेडिस आर्टरी या टिबियल आर्टरी पता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। Check for motion wiggle toes, check for sensation, आपको सेंसेशन चेक करने हैं, आपको चिमटी लेके देखना है कि वो पेशेंट सेंसेशन महसूस करता है या नहीं है। ये यहाँ पे देखिए किस प्रकार से लोअर एक्सट्रीमिटीज का एग्जाम होता है, फिजिकल असेसमेंट होता है। यहाँ पे पाल्पेट किया जा रहा है, यहाँ पे टिबिया फिबुला दो बोन्स होते हैं। जब भी आप पाल्पेट करते हैं, अगर कोई फ्रैक्चर है, ओपन इंजुरी है, ओपन इंजुरी तो आप आंख से देखेंगे, लेकिन फ्रैक्चर वगैरह है तो पेशेंट उसको रिस्पॉन्ड करेगा, वो दर्द से चिल्लाएगा। Exam of the upper extremities, check for dots, यहाँ पे भी डॉट्स चेक करने, आपको लगभग पूरी बॉडी में डॉट्स यानी deformity, open injury, tenderness, swelling check करने, एक्सेप्ट सिर्फ आपका abdomen region. Check for radial pulse, radial pulse अगर चेक करने है तो वो कीजिए, नहीं तो कैरोटिड पल्स, पल्स आपको लेते लेना है क्योंकि पल्स ये वाइटल साइंस में आता है, आपको बीच बीच में during physical exam pulse check करना है, वो आप कहीं का भी कर सकते हैं। चेक फॉर द सेंसेशन, यहाँ पे भी सेंसेशन चेक करना है। Check for the medical alert bracelet, अब ये ब्रासलेट हमारे भारत में तो नहीं यूज की जाती, लेकिन अब्रॉड कई देशों में ऐसे ब्रेसलेट्स होते हैं कि जहाँ जिसमें इंफॉर्मेशन स्टोर रहती है कि ये इस आदमी की मेडिकल हिस्ट्री क्या है, इसको कौन कौन सी प्रॉब्लम है, तो ये check for the medical alert bracelets. Measuring vital signs, respiration, pulse, skin, pupil, blood pressure. यहाँ पे vital signs, respiration, pulse, skin, pupils और ब्लड प्रेशर, ये हमें चेक कर देना। ब्लड प्रेशर चेक करने के लिए आपको स्पिग्मोमैनोमीटर लगेगा, और उसका एक तरीका होता है, वो आता है या नहीं उस पर डिपेंड है। प्यूपिल्स को आपको टॉर्च से देखना है कि प्यूपिल्स सही से लाइट को रिएक्ट करते हैं नहीं। जैसे हम जानते हैं कि अगर लाइट आता है तो प्यूपिल्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, और जब डिम लाइट होता है या फिर लाइट कम होता है तो वो डायलेट होता है। तो प्यूपिल की एक्शन आपको देखनी है, स्किन का कलर वगैरह देखना है, पल्स चेक करते रहना है और रेस्पिरेशन चेक करते रहना है, रेस्पिरेशन रेट हो या फिर रेस्पिरेशन शुरू है या नहीं वो देखना है। इसको वाइटल साइंस ये आपको बीच बीच में ड्यूरिंग the assessment लेते रहने हैं। Equipments to measure vital signs, wrist watch to count the second, L L F के टाइम आपको थ्री टू फाइव सेकंड्स के लिए रिस्ट वॉच लगेंगी, पेन लाइट लगेगा प्यूपिल्स की एक्शन देखने के लिए, स्टेथोस्कोप लगेगा रेस्पिरेशन एंड रेस्पिरेशन के लिए, पेन एंड नोटबुक लगेंगी जो कुछ आपके ऑब्जर्वेशन है वो नोट डाउन करने के लिए, और बीपी कफ यानी स्पिग्मोमैनोमीटर आपको लगेगा बीपी चेक करने के लिए। अब आपको अगर ये सब चीजें नहीं आती लेकिन आप आ, फिर भी प्यूपिल्स का देख सकते हो कि मोबाइल्स हमारे साथ रहते हैं, टॉर्च इस्तेमाल करके आप एल एल एफ से सीधे देख सकते हैं, और स्टेथोस्कोप और स्पिग्मोमैनोमीटर अगर नहीं है तो ठीक है, आप बीपी वगैरह नहीं चेक कर पाएंगे, लेकिन विदाउट स्टेथोस्कोप भी तुम हार्ट बीट महसूस कर सकते हो, लेकिन वो ज़रूरी नहीं है क्योंकि आपको उसका जो टोन है वो आपको समझता हो या नहीं हो, आपको सिंपली जो इनिशियल असेसमेंट में हम चीज़ें करते हैं, कैरोटिड आर्टरी से पल्स चेक करना, रेस्पिरेशन एल एल एफ से चेक करना, वही सब चीज़ें आपको करनी है। एज डेफिनेशंस कैसी की जाती है, इन्फेंट जो अंडर वन ईयर है उनको इन्फेंट कहते हैं, वन टू एट ईयर्स को चाइल्ड कहते हैं, अबव एट ईयर्स को हम अडल्ट कहते हैं।
Normal respiratory rate and pulse, यहाँ पे कुछ आंकड़े, कुछ फिगर्स दिए गए जो नॉर्मल होती है। जैसे रेस्पिरेशन इन्फेंट में 25 टू 50 रेस्पिरेशन पर मिनट होती है, चाइल्ड में 15 टू 30 होती है और अडल्ट में 12 टू 20 रेस्पिरेशन पर मिनट होती है। पल्स इन्फेंट में 120 टू 150 पल्स पर मिनट होती है, चाइल्ड में 80 टू 150 और अडल्ट में 60 टू 80। ये आपकी इंफॉर्मेशन के लिए, ताकि आपको जब आप चेक करें तो आपको समझ सके कि इस स्टैंडर्ड जो रेट है उससे कोई कम या ज़्यादा तो नहीं है। Skin temperature and coloration, relative skin temperature by placing of the hand against skin, आपको हाथ से ही स्किन का टेम्परेचर चेक करना है। कलर्स चेक करना है, जैसे पेलनेस आई है क्या, रेडनेस आई है क्या, ब्लूनेस है क्या, क्योंकि ऑक्सीजन डिफिशियंसी में ब्लूनेस आती है, रेडनेस अल्कोहल से आती है या फिर हीट स्ट्रोक से आती है, पेलनेस शॉक फॉर और हार्ट अटैक से आती है, black and blue mottling blood seeping, यानी अगर कहीं इंटरनल ब्लड लॉस है तो वहाँ पे ब्लैक या ब्लू मोटलिंग होती है, अगर वेन्स है तो ब्लू मोटलिंग होती है और आर्टरी से सिपिंग है तो रेड रेडनेस आती है। येलोनेस यानी लीवर, आपको जानते हैं कि लीवर बिलिरुबिन बिलिवर्डिन क्रिएट करता है तो उससे येलोनेस आ सकते हैं। अक्सर आप जो जॉन्डिस के पेशेंट है उनमें येलोनेस दिखती है। यहाँ पे जिस प्रकार से स्किन का टेम्परेचर, इस प्रकार से सब टेम्परेचर या फिर स्किन ऑब्जर्वेशन होता है। Blood pressure, the amount of pressure blood exerts against the artery wall. आप जानते हैं कि जो हार्ट से हमारा ब्लड आर्टरीज में जाता है और आर्टरीज के वॉल्स पे जो प्रेशर पड़ता है उसे ब्लड प्रेशर कहते हैं, उसे स्पिग्मोमैनोमीटर से काउंट किया जाता है। हम अभी थोड़ी देर पहले ही उसके नॉर्मल रेंजेस देख चुके हैं। नॉर्मल बीपी वैल्यूज ये है अडल्ट और चाइल्ड की। अडल्ट में 50 प्लस एज, यानी अगर एज 20 इयर्स है तो 120 होगा, up to 150 mm of Hg। और <clears throat> ये डायस्टोलिक है 65 to 90 mm of Hg, ये सिस्टोलिक और ये डायस्टोलिक। और चाइल्ड में 80 प्लस 2 इंटू एज, यानी अगर एज 8 इयर्स है, 7 इयर्स है तो 80 प्लस 7 इंटू 2 यानी 14 है, 94 होगा सिस्टोलिक नॉर्मल और डायस्टोलिक होगा 50 टू 80। यहाँ पे बीपी चेक करना, करना शुरू है स्पिग्मोमैनोमीटर से। Patient history, sign and symptoms, allergies, medications, pertinent history, last oral intake, events. तो ये सब अगर पेशेंट खुद होकल है तो उससे ही उसकी हिस्ट्री निकालनी है, या फिर अगर रिलेटिव बाय स्टैंडर्ड है तो उससे इंफॉर्मेशन लेनी है। Ongoing assessment up to the better care, यानी आखिरी समय में जब एंबुलेंस आने वाली है या फिर हॉस्पिटल में एडमिट किया जाने वाला तो जब तुम्हारी कंप्लीट असेसमेंट हो जाए तो उसके बाद में ऑनगोइंग असेसमेंट करनी है, जिसमें रीअसेस करना है आपको सभी AVPU reassess and correct airway problem reassess breathing for rate and quality reassess pulse rate and quality reassess skin temperature colour and condition repeat any part of physical exam needed यानी जो चीज़ें हम कर चुके हैं उनको रिपीट करना, कुछ छूट गया तो उसे देखना। Reassess your treatment to check effectiveness assurance to patient hand off report तो इस सभी असेसमेंट के बाद आपको एक रिपोर्ट तैयार करनी है, जो कुछ कंक्लूजन आप निकालेंगे, जो कुछ लगेंगे आपको उस रिपोर्ट में आपको डालना है। तो ये रिपोर्ट में क्या क्या होगा? पेशेंट एज एंड सेक्स उसका एज और सेक्स चीफ कंप्लेंट क्या हुआ है, आपके ऑब्जर्वेशन में क्या आया है लेवल ऑफ़ कॉन्शियसनेस कैसी थी उसकी, वो बोल पा रहा है होकल है अलर्ट है अनरिस्पॉन्सिव है एयरवे स्टेटस कैसा है क्लोज्ड है ओपन है ब्रीदिंग स्टेटस मतलब रेस्पिरेशन रेट कैसा है रेस्पिरेशन शुरू है या नहीं सर्कुलेशन स्टेटस उसका कैसा है पेशेंट हिस्ट्री तो अगर खुद होकल है इसमें की कुछ चीज़ें आपको पेशेंट होकल है तो उससे जाननी है या फिर बायस्टैंडर से जाननी है और कुछ आपको फिगर आउट करनी है। ट्रीटमेंट गिवन और तुमने एज ए एमएफआर क्या किया वो भी आपको हैंड ऑफ़ रिपोर्ट में इंक्लूड करना है। Thank you.